नमस्कर दोस्तों, Food Divine में आप सबी का स्वागत है, आसा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही टेस्टी एक डाल की रेसिपी सेयर करूँगी एक बर आप मेरे तरीके से बना के जरूर देखिएगा तो चलिए सुरू करते रेसिपी और आज के लाइक का गुल लगते थाउजन तो आज के रेसिपी के लिए लिया है मैंने यहाँ पर एक कप मुसुर दाल दाल को अच्छे से दो-तिन बार साप पानी से दो लिया है दाल को अलग से बिगो के रखने के कोई जूरत नहीं है एक बड़े साइज के आलू को पील करने के पाद हम ऐसे पतले स्लाइस में काट लेंगे दाल और आलू को मैंने अच्छे से दो लिया है और आज के रेसिपी के लिए चाहिए हमें अंडे तो मैं यहाँ पे चार अंडे का यूज कर रही हूँ आप अंडे कम जादा कर सकते हूँ अंडे में हम डालेंगे नमक स्वादन सार बिल्कुल थोड़ा सा हम डालेंगे दो से तीन पिंच कस्मिरी रेड चिली पाउडर दो पिंच डालेंगे हल्दी और आदा चम्मज हम डालेंगे यहाँ पे ब्लेक पेपर पाउडर अच्छे से अंडे को हम फेट लेंगे अंडे को मैंने अच्छे से फेट लिया है तो चलिए चलते नेक्स टिप की ओर अब हम ले लेंगे एक कुकर कुकड में हम डाल देंगे दाल और आलू पानी हम डालेंगे यहाँ पे करीब दो कप आदा चम्मच हम डालेंगे हल्दी और नमक डालेंगे हम एक चम्मच एक चोटे साइज के प्याज को चोटे-चोटे टुक्रों में काट लिया है डालेंगे दो हरी मिर्ज दो टुक्रा करके पानी हम डालेंगे यहाँ पे करीब दो कप एक चम्मच अध्रक और लैसन का पेस्ट और एक चम्मच हम डालेंगे तेल सिर्फ एक चम्मच गैस का प्लीम हम ओन कर देंगे एक बार अच्छे से मिलाएंगे कुकर को हम बन करके 2 सीटी आने तक मीडियम फ्लेम में डाल को कुकर में पकाएंगे 2 सीटी आने के बाद हम गैस का फ्लेम बन कर देंगे तो गैस का फ्लेम मैंने ओन कर दिया है कुकर को हम बन करेंगे और मीडियम फ्लेम में हम दो सीटी आने देंगे, दो सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे दाल को मैंने दूसरे चुले पे टांसपर कर लिया है, अब हम एक पैन ले लेंगे, पैन में हम डालेंगे एक चम्मज तेल तेल को हम पहले गरम कर लेंगे तेल को हम पैन में चार ओर फैलाएंगे और जो अंडे हमने फेट के रखे थे वो हम दो बारी में फ्राइ करेंगे तो तेल जैसे हमारा गरम हो जाए हम डाल देंगे यहां पर अंडे गैस का फ्लेम हम लो मीडियम करके नीचे की और पहले अंडे को फ्राई करेंगे कुल देर में जैसे हमारा ओमलेट नीचे की और फ्राई हो जाए हम इस तरीके से ओमलेट को फोल कर लेंगे थोड़ा सा इस तरीके से दबाते हुए हम इसे फोल करते रहेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल अभी हमारा लोग पे है कुछ दिर हम इसी तरीके से रखेंगे फिर हम पलट देंगे अच्छा साथ जब तक कलर चेंज ना हो जाए कुछ दिर बाद हम ओमलेट को पलट देंगे और इस तरीके से हम छोटे छोटे पीसेज में काट लेंगे साइज छोटे बड़े आप कर सकते हो जैसे आपको पसंद हो देखें ओमलेट हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है देखें दोनों और से बहुत ही सुन्दर सा कलर आ गया है हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से दूसरा ओमलेट भी हम फ्राई करके कट कर लेंगे अब हम पैन में लेंगे तीन चम्माच तेल और तेल को हम पहले गरम कर लेंगे अगर आपको यहाँ पे तेल जादा लगे तो आप तेल कम करके भी ले सकते हो तिल जैसी हमारा गर्म हो जाए हम एक तेज़ पत्ते को दो टुक्रा करके डालेंगे दो डालेंगे हम सुखी लाल मिर्ज गैस का प्लेम बिल्कुल हम लोपे रखेंगे अभी और डालेंगे एक चम्माज पाच पूरून पांच चैन लैसन को पत्ली स्लाइस में काटके डालेंगे गैस का प्लेम बिल्कुल लोपे है लैसन का कलर जैसी हलका चेंज हो जाए हम डालेंगे एक मीडियम सैज की प्याज को पत्ली स्लाइस में काटके गैस का प्लेम अब हम मेडियम करेंगे और प्याज की कलर चेंज हो जाने तक हम प्याज को प्राइ कर लेंगे अगर आप मेरे चैनल में नए हूँ अभी तर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और अपने दोस्तों में मेरी रेसिपी को जादा से जादा से जादा सेयर दी कीजेगा और ये रेसिपी अगर आप ट्राइ करते हूँ तो नीचे कॉमें सेक्षन में जरुर बताईएगा कि आप लोगों को कैसा लगा अब देख सकते हूँ प्याज अच्छे से हमारा फ्राइ हो गया है बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है अब हम डाल देंगे यहाँ पर बॉइल की हुए डाल डाल भी हमारा पूरी तड़ी के से सॉप्ट हो गया है एक बार अच्छे से मिलाएंगे और दाल की जो ठीकने से अब अपने पसंद करने सरे यहां पर एड़्जस कर सकते हो तो यहां पर डाल को अभी दो से तीन मिनिट पकाना है तो मैं यहां पर हल्का गुन-गुना गरम पानी डाल लिए हूँ एक बार हम मिलाएंगे और डाल देंगे हम यहां पर फ्राइ किये हुए ओमलेट डालेंगे थोड़ाचा कटा हुआ हरा धनिया दो हरे मिर्च बीज में से चीरा लगाके गैस का प्लिम लो मीडियम करके हम दाल को तीन से चार मिनिट के लिए खोल के पका लेंगे मुझे थोड़ासा नमक कम लग रहा है तो मैं यहां पर नमक डाल दूँगी आदा चम्मच और आप देख सकते हूँ आलू और दाल हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और दाल आपको अभी थोड़ासा पतला लग रहा होगा जब 3-4 मिनिट हम दाल को और पकाएंगे तब दाल हमारा और ज्यादा गाड़ा हो जाएगा तो बीच-बीच पे हम दाल को चलाते भी रहेंगे ताकि हमारा पैन में दाल ना चिपके 3-4 मिनिट बात हम गैस का फ्लेम बन कर देंगे हमारा बहुत ही टेस्टी दाल बन के तयार है फ्रेट्स मैं यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर का यूज नहीं किया है अगर आपको कलर के लिए डालना है तो आप यहाँ पे मिर्च पाउडर डाल सकते हो तो दाल हमारा तयार ह हम दाल को सर्फ कर लेंगे एक प्लेट में और दाल ठंडा हो जाने के बाद और ज्यादा गारा हो जाएगा तो इससे ज्यादा और गारा मत कीजिएगा तो दाल को हम सर्फ कर लेंगे एक प्लेट में तो फिर्स आज की रेसिपी बनाईए खाईए फिर मुझे बताए कि आप लोग को कैसा लगा रेसिपी थोड़ा सब आप लोग को अच्छा लगे थे दोस्तों के साथ सेयर कीजेगा और इस रेसिपी से आप रोटी चावल पराठी कुछ भी खा सकते हूं तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार